यार ये मनी हाइस्ट से इंस्पायर सस्ता प्रोफेसर पता नहीं पागल है, पहले एक ही बात को 600 मर्तबा दोहराता है।
वो अब भी जिंदा है। पहला असुर अब भी मरा नहीं है, वो अब भी जिंदा है।
अबे क्या येड़ा है क्या?
ऊपर से ये फौजी दिल में बातें करता रहता है। वो लड़की बहुत अजीबो मरीज है, मुझे उसके बारे पता करना होगा।
वो लड़की बहुत मिस्टीरियस है, उसकी मिस्ट्री तो मुझे ही सॉल्व करनी है कि कौन है, कहाँ से आई है, किसी मिशन में तो इन्वॉल्व नहीं है, आखिर है कौन ये लड़की?
और हर सीजन में नागिन गरीब ही होती है।
क्या करूं, पैसे ही नहीं है।
सांप को तो सौ साल भी दूध पिलाओ फिर भी वो डसता ही है, लेकिन इन ड्रामों की नागिनें बहुत अच्छी हैं।
यार ये कितनी औसम है यार।
घर की सिक्योरिटी चेक करो, आठ दस दर्जन सांप घर में फिर रहे हैं और इन घर वालों के लिए कोई बड़ी बात ही नहीं।
ऐसे मत बैठो, मेरा दिल बैठा जा रहा है, कुछ तो बोलो।
खैर नागिन आखिरकार पहले असुर को ढूंढ के मार ही देती है, जो इंडिया का डिफेंस मिनिस्टर होता है और दोनों दुल्हनों का बाप होता है, जिसे मारते हुए गरीब फ्यूचर नागिन का मंगेतर देख लेता है। इधर ऋषभ गरीब फ्यूचर नागिन के बैग में से वो आधी अधूरी पर्ची निकाल के जोड़ के मैसेज पढ़ लेता है। फिर ऊपर से गरीबनी नागिन का मंगेतर भागता हुआ आता है कि मंत्री मर गया, लेकिन अचानक शेष नागिन साहब मंत्री बन के आ जाते हैं।
हे राम, मैं कान फट क्यों नहीं गए, मर क्यों नहीं जाते?
और सारे घर वाले गरीबनी नागिन को तो पागल समझते ही थे, उसके मंगेतर को भी समझना शुरू। अच्छा इस फौजी का हिसाब लाओ जरा, उस लड़की के बैग में से पर्ची निकालने के बाद कहता है कि मुझे लगता है ये लड़की दुश्मन देश से मिली है, क्योंकि वो सस्ते प्रोफेसर से पैगाम लेके आने वाला आदमी इस लड़की से मिला था, सिर्फ इस वजह से ये दुश्मन देश से मिली है।
कैसा इंसान है यार।
वाह,
लगता है इसकी बैटरी लो होगी।
सिर्फ ड्रामे में ये दिखाने के लिए कि ड्रामे की हीरोइन को ड्रामे का हीरो गलत समझ रहा है। ओए सस्पेंस, ओ या।
ओवर एक्टिंग मत कर साले।
अबे राइटर कोई लॉजिक तो बना लिया कर, फौजी के पास देश को बचाने का पैगाम लाने वाला बंदा जिस लड़की से मिला वो गद्दार, लाओ साहब।
अकल ही कोई नहीं।
फिर सस्ता प्रोफेसर बताता है कि उसी घर में पांच और असुर हैं और दूसरे असुर के हाथ में तिल है, तो नागिन फौजी के हाथ में तिल देख के रास्ते में उसकी गाड़ी को आग लगा देती है। वैसे शुरू शुरू में नागिनें इच्छाधारी होती थी जो किसी का भी रूप ले सकती थी, लेकिन अब नागिनें पहन सब कुछ कर सकती हैं, मुंह से आग भी निकाल सकती है। अब है नागिनों के ड्रैगन हो, ये नागिन सब कुछ कर सकती है, लेकिन जो लोग मर रहे हैं उनको नहीं बचा सकती।
पता नहीं।
ओए होए होए, अच्छा मजे की बात सुनो, इस फौजी के सामने फौजी ने शीशे में देखा कि पीछे से एक आग आई है, उसने गाड़ी को तबाह कर दिया है, लेकिन गाड़ी तबाह होने के बाद अपने आप को पूछ रहा है,
जरूरत ही नहीं है।
गाड़ी में एकदम से आग कैसे लग गई? ये तो परफेक्टली ऑल राइट थी।
अबे यार राइटर कौन सी भंग पी के लिखा है ये ड्रामा। और इधर घर में इस जहाज का हिसाब लाओ, ऐ उस गरीब नागिन पे फिदा हुआ पड़ा है, अपनी शादी पे तमाशा करके कहता है मैं इस लड़की के साथ ये घर छोड़ के जा रहा हूँ। लाओ साहब। और इस लड़की गरीब नागिन यानी प्रथा को पता ही नहीं क्या हो रहा है, उसके साथ चलेगी चुप करके, यार मारो मुझे।
नहीं।
फौजी बच जाता है, घर आके हाथ धोता है तो उसके तिल का निशान मिट जाता है। नागिन कहती है, ये असुर नहीं, अब ये हजारों बंदों के हाथों पे तिल होता है, इस नागिन ने सबको मार के कहना है ये असुर नहीं।
तुम्हारे जैसे लोग इस देश के लिए श्राप है।
फिर पता चलता है कि दूसरा असुर इन दोनों लड़कों का बाप है, जो सबके सामने शरीफ लेकिन असल में बहुत बड़ा सांप है। अब इसी की बीवी आके अपनी समदन को इतना जलील करती है, थप्पड़ मारती है, पूरा आधा घंटा बेइज्जती करती है, फिर भी इसकी समदन शादी के लिए रेडी हो जाती है। लो बड़ी कोई गैरतमंद कंपनी है भाई।
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता।
और सबसे मजाहिया बात, इस गरीबनी नागिन के ही बाकी पांचों सीजन की तरह इस सीजन में भी मजबूरन शादी होती है। इसका बेटा जिद करता है कि मैंने प्रथा से ही शादी करनी है और इसकी माँ शादी करवाने के लिए रेडी हो जाती है। लेकिन प्रथा का जो पुराना मंगेतर होता है उसने चूंकि नागिन को देखा था, वो प्रथा के ससुर को पहले बता चुका होता है कि वो सिक्योरिटी वाली लड़की नागिन है, इसलिए नागिन जंगल में आई तो इस दूसरे असुर को मारने थी, लेकिन खुद जाल में फंस गई। अब फिर मजे की बात सुनो, प्रथा का मंगेतर उससे बताता है कि तेरे ससुर की जान खतरे में है, तो प्रथा जो दुल्हन बन चुकी है, सबकी नजरों के सामने है, वो सब कुछ छोड़ के अकेली जंगल में अपने ससुर को बचाने आ गई। वाह। और भाई जंगल में सबसे बड़ा ट्विस्ट आता है, यहाँ पे पता चलता है कि सबसे बड़ी शेष नागिन तो ये प्रथा है।
नागिन हूँ मैं, नागिन, नागिनों की नागिन, शेष नागिन।
खैर ये दोनों नागिन बहनें असुर को मार के दफना के घर पहुंच जाती हैं। इसके बाप को भी पता होता है कि मेरी बेटी नागिन है। और भाईजान इस सीजन में भी बदला लेने का सिर्फ एक ही तरीका है,
ये शादी
करूंगी। अगर असुरों तक पहुंचने का यही एक रास्ता है तो इस रास्ते पर चलूंगी।
शादी ही फिर शादी ही लेना बदला है, लेकिन शादी करनी पड़ेगी।
यही तो चाहिए था वीडियो के अंदर यार।
इस नागिन ने 40 असुर मारने, तो क्या हर बार हर असुर के किसी फैमिली मेंबर से शादी करेगी?
हो सकता है बेटा।
यार राइटर तुम्हें किसी नागिन ने तो नहीं डसा, पागल ही हो गए हो, कोई सेंस तो बनाओ ड्रामे की।
जरूरत ही नहीं है।
हाँ मुझे पता है ये फैंटेसी drama है, लेकिन फैंटेसी में भी कोई सेंस, कोई लॉजिक, कोई स्टोरी तो होती है ना।
नहीं।
अब यहाँ पे नागिन की एक और शक्ति का पता चला है, ये तूफान भी ला सकती है। ओ यार अब सबसे सबसे स्टूपिड बात सुनो, ये जो ऋषभ फौजी था इसे ये प्रथा दूसरे देश की गद्दार औरत लगती है, तो ये नहीं चाहता कि मेरे भाई की शादी एक गद्दार औरत के साथ हो, तो अपने भाई को एक गद्दार औरत से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? <laughs> क्या करना चाहिए बताओ? हाँ भला मैं खुद उस गद्दार औरत से शादी कर लेता हूँ।
पता नहीं।
वाओ। अपने भाई को नशीली दवाई पिला के खुद प्रथा से शादी कर लेता है। मुझे बम से उड़ा दो यार। आपको पता है यहाँ तक कितने एपिसोड हो गए हैं? 8 एपिसोड हो चुके हैं, यानी 240 मिनट की कहानी मैंने आपको 5-6 मिनट में बता दी। कैसा है बताओ, कैसा दिया फिर? अब लगे हाथ एक सेकंड में लाइक भी कर दो, मैंने अपनी आंखों को इतनी अजियत दी है। खैर ये था Chapter 2, चैप्टर 1 नहीं देखा तो वो भी देखें। चैप्टर 3 अगर चाहिए तो नीचे मुझे कमेंट्स में बताएं, और इस वीडियो का टारगेट है 10,000 लाइक्स। ओके फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, keep smiling and खुदा हाफिज।